है। अब यहाँ पे आर प्रेस करता हूँ मैं, आप देखेंगे ये लीजिए, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ओके, इसमें आप देखिए कोई दिक्कत नहीं है। ओके, बहुत ही बेहतर तरीके से काम कर रहा है हमारा। ये लीजिए, ये आपका बिल्कुल अच्छी तरह से हो गया। ठीक है, यहाँ पे लेग को भी हम करके दिखा देते हैं, लेग में भी कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे भी लेग में कोई दिक्कत नहीं है। ओके, अब थोड़ा सा ऊपर की तरफ चलते हैं, इस लेग में भी आप देख सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है। सो गाइज, हम इसी वीडियो में इसे हम सीखने वाले हैं। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। Hey guys, this is Munna and welcome back in my YouTube channel Techi for you. So अब हम क्या करने वाले हैं कि यहाँ पे इस कैरेक्टर को हम पूरी की पूरी रिंगिंग करने वाले हैं। तो रिंगिंग करने से पहले यहाँ पे बता दूँ, रिंगिंग आपको थ्री टाइप के होते हैं। ठीक है, अभी जो ब्लेंडर ने अपना नया ऐड किया हुआ है, ठीक है ना, इसमें आपको एड ऑन में जा करके एक डिफ़ॉल्ट आपका रिंगिंग आता है, लेकिन उसे हम इसमें नहीं सीखेंगे, इसमें हम खुद से कस्टम रिंगिंग सीखेंगे। ठीक है, उसके बाद से जो डिफ़ॉल्ट रिंगिंग है उसे हम बाद में यानी नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे, ताकि हम और भी फास्ट रिंगिंग कर सकें। और डिफ़ॉल्ट रिंगिंग यकीन मानिए बहुत ही अच्छा होगा। सो पहले हम अपना यहाँ पे कस्टम रिंगिंग सीख लेते हैं। कस्टम रिंगिंग के लिए यहाँ पे क्या करता हूँ मैं, चलता हूँ अपने जो कैरेक्टर है उसको सिलेक्ट करने के बाद then edit mode में चलते हैं। एडिट मोड में हम आ गए। सो मैं पहले जूम करता हूँ। जूम करने के बाद आप हैंड पर देख लीजिए कहीं पे भी लूप कट नहीं है। ठीक है ना, अब लूप कट हमें देना पड़ेगा। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, इस हैंड को सिलेक्ट करके एल को दो बार प्रेस करता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, मैंने तीन कर दिया, कोई बात नहीं है। Then आपको डिलीट प्रेस करनी है या फिर कंट्रोल एक्स, जो भी हो। मैं यहाँ पे डिलीट को प्रेस करके डिलीट कर लेता हूँ। सो जस्ट यहाँ पे फेसेस, ओके, एंड नेक्स्ट काम क्या होता है, इस लेग को, ठीक है ना, एल को प्रेस किया मैंने, डिलीट को प्रेस किया एंड then faces को मैं क्लिक कर दिया। ये मेरा लेग हट गया और एक हैंड हट गया। ठीक है, अब हम इस हैंड पे हम लूप कर देने वाले हैं। एल प्रेस करता हूँ मैं और इधर की तरफ खींच लेता हूँ। ठीक है, चलिए जूम कर लेते हैं। ठीक है, गुड वन। अब क्या करने वाले हैं, हम लूप कट को डालते हैं। तो लूप कट के लिए आपको मैं बता चुका हूँ, कंट्रोल आर प्रेस कीजिए, ठीक है, और यहाँ पे एक सेंटर में लूप कर दीजिए। फिर कंट्रोल आर प्रेस कीजिए, यहाँ ला करके एक लूप कट दे दीजिए, गुड। फिर कंट्रोल आर प्रेस कीजिए और यहाँ पे ला करके एक लूप कट दे दीजिए फटाफट, ओके। एंड then एक लूप कट हम यहाँ पे दे देते हैं ताकि हम अपने हाथ को अच्छी तरह से मोड़ पाए। फिर कंट्रोल आर प्रेस करता हूँ मैं, यहाँ पे ला करके एक लूप कट, गुड। फिर कंट्रोल आर प्रेस करता हूँ मैं, फिर यहाँ पे ला करके एक लूप कट दे देता हूँ, गुड, आप जितना चाहे उतना लूप कट दे सकते हैं, फिलहाल मैंने इतना लूप कट दे दिया। अब बचा हमारा यहाँ पे लेग, एल को प्रेस करता हूँ एंड then मैं ऊपर की तरफ ड्रैग कर लेता हूँ, इधर मैं ड्रैग करता हूँ इसको। अब चलिए हम इसमें लूप कर देते हैं, यानी हमें लूप कट सेंटर में पहले दे देते हैं। आर प्रेस किया, यहाँ पे आया, एक लूप कट दे दिया, ठीक है जी। फिर आर प्रेस करता हूँ मैं, यहाँ पे ला करके एक लूप कट दे देता हूँ, गुड। फिर कंट्रोल आर, यहाँ पे लाया, ये लूप कट मैंने दे दिया, ओके। अभी क्या यहाँ पे हम देने वाले हैं, कंट्रोल आर, एक यहाँ पे लूप कट ये रहा, फिर कंट्रोल आर, एक यहाँ पे लूप कट। चलिए आपको जहाँ से अपने बॉडी को मोड़ना है, ठीक है, यानी रोटेट करनी है, वहाँ पे आप अपने हिसाब से लूप कट देना चाहे दे सकते हैं, ठीक है जी। अब इसको मैं क्या करता हूँ, डबल एल से सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। देन यहाँ पे ला करके इसके मैं यहाँ पे रख देता हूँ, ठीक है। अब क्या करता हूँ, शिफ्ट डी प्रेस करता हूँ, डुप्लीकेट मेरा ये हो गया, ठीक है। जस्ट मैं इसके बगल में एक रख देता हूँ, ये मेरा दो पैर हो गए इसके, ठीक है जी, गुड वन। अभी मेरा दो लेग हो गए। अब चलिए हम हैंड पर यही अप्लाई करने वाले हैं। हमने हैंड को डिलीट इसलिए किया ताकि मैं जिस हैंड पे यहाँ पे लूप कट डालूँ, सेम लूप कट हमें दूसरे पे भी हो, ठीक है। अब डबल एल प्रेस करता हूँ मैं, ठीक है, शिफ्ट डिलीट कर, सॉरी सिर्फ डी प्रेस करता हूँ, डुप्लीकेट ये हमारा हो गया, आप देखेंगे ना, गुड। अब इसे मैं ड्रैग करके जैसे चाहूँ वैसे यहाँ पे ला सकता हूँ, ठीक है, देख रहे हैं ना आप, यहाँ पे ला सकता हूँ, मैं यहाँ पे रख दिया। अब हमारा जो ये लूप कट है कुछ इस साइड में हो गया है। अब मैं चाहता हूँ कि अपोजिट साइड में आए, ठीक है। तो रोटेट करता हूँ मैं, आर से रोटेट करता हूँ, ठीक है, वाई डायरेक्शन में 9 डिग्री पे, ठीक है। फिर आर से रोटेट वाई डायरेक्शन में 90 डिग्री पे, ये लीजिए आपका हो गया, ठीक है। अब मैं इसे अंदर की तरफ डाल देता हूँ, लुक पर आपको दिख रहा ही होगा, ठीक है, जस्ट कुछ इस तरह से, ठीक है। इसको भी हम सेम वही करने वाले हैं, एल प्रेस करता हूँ मैं एंड then अंदर की तरफ डाल देता हूँ मैं, गुड। थोड़ा सा बाहर कर लेता हूँ ताकि हमारा बॉडी को रोटेट हो तो कोई दिक्कत ना हो। डबल एल, इन्हें भी थोड़ा सा बाहर कर लेते हैं, ओके गाइस। एंड then अब क्या करता हूँ, अब आते हैं हम अपने ऑब्जेक्ट मोड में। अब आप देखेंगे आपका बिल्कुल कैरेक्टर अच्छे से दिख रहा है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। अब हम रिगिंग कर लेते हैं, तो उसके लिए हम क्या करना होता है, ऐड में जाएंगे, ठीक है ना, जस्ट यहाँ पे आएंगे, आपको आर्मेचर में आना है, ठीक है। ये आपका बोन हो गया, ठीक है ना। यहाँ पे हम आते हैं प्रॉपर्टीज़ में, व्यू डिस्प्ले में इन फ्रंट को ऑन कर लेते हैं, जैसे कि आपने पिछली वीडियो में देखा था। अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ पहले उसे देख लीजिए ताकि आपको अच्छे से रिगिंग समझ में आ जाए। थ्री प्रेस करता हूँ मैं, ठीक है, इसको सेंटर में ले जाता हूँ मैं, गुड, वन प्रेस करता हूँ मैं, आप देखेंगे ये आगे से सेंटर में नहीं है, आगे से मैं सेंटर में लेता हूँ, इसे नीचे करके आप देख सकते हैं ऐसे लीजिए, थोड़ा सा अंतर है, ये लीजिए हमारा सेंटर में हो गया। अब यहाँ पे आते हैं, गुड वन। अब हम क्या करते हैं ना, बोन को एडिट मोड में ले चलते हैं, ये हम एडिट मोड में लेकर चले गए, ठीक है। अब जो इसका टॉप वाला है इसे हम सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है, और ई प्रेस करते हैं, ई हम ले आते हैं इसके गर्दन के पास, ठीक है ना, हम इसके गर्दन पे ले गए और एक और ई प्रेस करके एक बोन कर लेते हैं, नया बोन, और इसे हम ऊपर की तरफ ले आते हैं। ज़रा देखें हम कितना बड़ा हुआ है, गुड, काफ़ी है, इतना काफ़ी है। सो अब हम क्या करना वाले, यहाँ पे आते हैं, इसे सिलेक्ट करते हैं, ई प्रेस करके एक नया बोन बर्न करते हैं, यहाँ ले आकर के। अब मेन काम क्या हुआ कि हमें देखना है कि हमारा जो बोन ही है वो जो हमारा लूप कट है उस पर है कि नहीं, ठीक है। तो पहले मैं क्या करता हूँ, थ्री प्रेस करके देख लेता हूँ, बहुत अच्छी बात है, अच्छे से है हमारे हैंड के बीच में जस्ट, ठीक है। अब क्या करते हैं, इसे हम ऑब्जेक्ट में ले चलते हैं, बॉडी को सिलेक्ट करते हैं, एडिट मोड में ले चल के देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो थोड़ा सा अंतर है, थोड़ा सा बचा हुआ है हमारा, यहाँ पे होना चाहिए, है ना। सो फिर से हम चलते हैं ऑब्जेक्ट मोड में, बोन को सिलेक्ट करते हैं, एडिट मोड में चलते हैं, इसे सिलेक्ट करते हैं, ठीक है। आप यहाँ पे एरो पे सिलेक्ट कर लीजिए ताकि आपको अच्छे से दिखाई देगा। ये लीजिए हो गया। फिर प्रेस करके आप यहाँ पे आ जाइए, ओके। फिर से एक बार देख लीजिए आपका यहाँ पे जो लूप कट दिए थे वहाँ पे है कि नहीं, ठीक है। यहाँ पे चलता हूँ, एडिट मोड में चलते हैं, बहुत सही बात है, थोड़ा सा अंतर है। यहाँ आते हैं, टैब प्रेस करके मैं एडिट मोड में जाता हूँ, बार बार मैं उसको नहीं करूँगा, ठीक है। यहाँ आते हैं, ये मेरा हो गया। सो अब नेक्स्ट काम क्या है हमारा, एक और यहाँ पे बोन को बर्न करना। ई प्रेस करता हूँ मैं, एक मेरा बोन हो गया। सेवन प्रेस करके आप टॉप से देख सकते हैं, आपका बिल्कुल अच्छे से दिख रहा है। वन प्रेस कर लीजिए, आ जाइए यहाँ पे, ठीक है। अब आ जाइए जस्ट ये बचा ये दूसरा हाथ, ठीक है। यहाँ पे ई प्रेस करता हूँ मैं, सॉरी are कर दिया मैंने, ई प्रेस करता हूँ मैं, सॉरी ई प्रेस करके यहाँ से कौन बोन बर्न कर लेते हैं, ठीक है। फिर एक और ई प्रेस करके, ठीक है, फिर एक और ई प्रेस करके मैं इसे कर लेता हूँ फटाफट। सेवन प्रेस करके देख लेता हूँ, ये अच्छी बात है, अच्छा है हमारा, कोई दिक्कत नहीं है। और इसे मैं थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ, हम देखते हैं इधर वाला हैंड हमारा ठीक है कि नहीं। गुड गुड, अच्छी बात है। वन प्रेस करता हूँ मैं, थोड़ा सा देख लेते हैं लूप कट हमारा सही है कि नहीं। ऑब्जेक्ट बॉडी सिलेक्ट किया, एडिट मोड में गया मैं। आप यहाँ पे देखेंगे कि जो हमारा सेकेंड वाला है थोड़ा सा है और फर्स्ट वाला थोड़ा अलग है। तो जस्ट आते हैं ऑब्जेक्ट में, सिलेक्ट किया, एडिट मोड में मैं गया, देन इसे सिलेक्ट किया, थोड़ा सा किया, इनको भी थोड़ा सा मैंने कर लिया। गुड। चलिए एक बार और देख लेते हैं। ऑब्जेक्ट बॉडी को सिलेक्ट किया, एडिट मोड में मैं गया, ये लीजिए हमारा लगभग यहाँ पे हो गया। ठीक है, अब नेक्स्ट काम क्या होता है हमारा लेग के लिए, यानी पैर के लिए हमें करना। ठीक है, ऑब्जेक्ट में चलते हैं ऊपर की तरफ, इसे सिलेक्ट करते हैं, बोन को थोड़ा सा जूम आउट कर लेते हैं और फटाफट इसे हम बोन के जो बॉटम वाला हिस्सा है उसको सिलेक्ट करके एडिट मोड में आप चले जाइए। यहाँ पे हम सिलेक्ट करते हैं, ई प्रेस करता हूँ, एक नया बोन बन करता हूँ। ठीक है, फिर ई प्रेस करके एक और, फिर ई प्रेस करके एक और। गुड। अब हम क्या करते हैं, ड्रैग करते हैं, इसे हम बड़ा कर लेते हैं। ठीक है जी, थ्री प्रेस करता हूँ मैं, अच्छी बात है, ये मेरा बिल्कुल अंदर है। सो अब हम इसे जूम इन कर लेते हैं। चलिए देखते हैं कि हमारा लूप कट के पास है कि नहीं। सो बॉडी को किया, एडिट मोड में मैं गया, आप देखेंगे कि एक यहाँ पे है मेरा लूप कट, यानी इस लाइन के बीच में, और एक मेरा यहाँ पे है। ठीक है, जस्ट सेकेंड वाले पे, यहाँ पे अंदर अंदर ले चलना है मुझे, तो उसके लिए हम चलते हैं फिर ऑब्जेक्ट में, यहाँ पे बोन को सिलेक्ट किया, एडिट मोड में मैं गया, जस्ट यहाँ से आया, थोड़ा सा यहाँ पे ला दिया, और ये वाला जो हिस्सा है वो मेरा आने वाला है कहाँ पे, तो जस्ट इस लाइन पे लीजिए, हो गया। अब एक बार और देख लेते हैं, ये रहा, एडिट मोड में चलते हैं। ठीक है, बढ़िया, हमारा काम हो गया। So object, bone select, edit mode, इसको थोड़ा सा नीचे करने वाले हैं हम। अब सेम काम यहीं पे क्या करूँगा, यहाँ पे सेलेक्ट करूँगा मैं, ठीक है, और ई प्रेस करूँगा, एक नया बोन करूँगा यहाँ पे, जस्ट इसी के सामने ला करके सेम पोजीशन पे यहाँ पे, एंड then same यहाँ पे। ठीक है, अब आप चाहें तो इन्हें थोड़ा सा ड्रैग कर सकते हैं जिस तरह से चाहें, कोई दिक्कत नहीं है होनी चाहिए आपको। ठीक है, इसको थोड़ा सा नीचे कर सकते हैं। ओके, अब लास्ट का हमारा अपडेट कर लेता हूँ मैं, बॉडी को एक बार देख लेता हूँ मैं अच्छी तरह से हुआ है कि नहीं, क्योंकि जल्दबाजी करना अच्छी बात नहीं है। ठीक है, ये लीजिए आपका लगभग यहाँ पे पूरी की पूरी हो गई है। अब क्या करने वाले हैं हम, ऑब्जेक्ट में चलते हैं। गुड, अब हम इसे ऑटोमेटिक वेट करेंगे, यानी बॉडी के साथ बोन को ज्वाइन करेंगे। फिलहाल फिर से मैं आपको दिखा सकते हैं, पोज मोड में चलते हैं और मैं दिखाऊं तो ये आपका आर प्रेस करने पर सिर्फ ये आपका रोटेट हो रहा है, ठीक है जी। उसके लिए अब हम क्या करने वाले हैं, मैं ऑब्जेक्ट में चलता हूँ, पहले बॉडी को सिलेक्ट करेंगे, शिफ्ट को प्रेस कीजिए और फिर बोन वाले हिस्से को सिलेक्ट कीजिए, पूरा का पूरा बोन अपने आप सिलेक्ट हो जाएगा। ओके, अब हम कंट्रोल के साथ पी दबाने वाले हैं। अब यहाँ पे आते हैं विथ ऑटोमेटिक वेट पे क्लिक कर देते हैं, ये लीजिए आपका हो गया। चलते हैं हम यहाँ पे ऑब्जेक्ट मोड में, ठीक है, यहाँ पे हम बोन को सिलेक्ट करते हैं, सो पोज मोड में चलते हैं, ठीक है, आर प्रेस करके ये लीजिए आपका यहाँ पे हो गया, ठीक है। अब बच रहा है यहाँ पे जो आपका आईब्रो थोड़ा सा अलग है, ठीक है, उसको भी हम नेक्स्ट वीडियो में जो इधर उधर हो रहा है उसको हम सही कर लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आर प्रेस करता हूँ मैं, आप देखेंगे ये लीजिए इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ओके, इसमें आप देखिए कोई दिक्कत नहीं है। ओके, बहुत ही बेहतर तरीके से काम कर रहा है हमारा। ये लीजिए ये आपका बिल्कुल अच्छी तरह से हो गया, ठीक है। यहाँ पे लेग को भी हम करके दिखा देते हैं, लेग में भी कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे भी लेग में कोई दिक्कत नहीं है। ओके, अब थोड़ा सा ऊपर की तरफ चलते हैं, इस लेग में भी आप देख सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है। ये लीजिए, है ना, इससे भी आप देख सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है रिंगिंग में, जैसा चाहें आप रिंगिंग दे सकते हैं इसे। लीजिए मैं इसे रिंगिंग दे रहा हूँ, ये लीजिए आपका कैरेक्टर यहाँ पे फुल रिंगिंग अच्छी तरह से हो गया है, ठीक है। तो जिस तरह से चाहें आप रिंगिंग अब यहाँ पे इसे देख सकते हैं, कैरेक्टर का आप बिल्कुल मोशन दे सकते हैं, ठीक है। सो अब हमारा नेक्स्ट वीडियो क्या होने वाला है, मैं इसे पहले अच्छी तरह से गुड ओके देन अब हमारा नेक्स्ट वीडियो क्या होने वाला है कि ये जो हमारा फेस पर जो आई है, ये जानबूझ करके मैंने आईब्रो जो इसका है मैंने जानबूझ कर किया क्योंकि हम यहाँ पे वेट पेंट का यूज करने वाले हैं। वेट पेंट क्या होता है ताकि वो आपको समझ में आ जाए, क्योंकि कहीं पे आप गलतियाँ करते हैं उसे आप वेट पेंट के थ्रू सुधार सकते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे आर प्रेस करने पर ये मेरा आईब्रो स्लिप, आई हमारा बिल्कुल अच्छे से वर्क कर रहा है, हमारा आईब्रो सही से नहीं वर्क कर रहा है, ठीक है। अब इस बॉडी के साथ इस आईब्रो को चिपकाने का क्या तरीका है, ये हम वेट पेंट के थ्रू सीखेंगे। सो आज की वीडियो में गाइस बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। अभी काफ़ी सारी चीज़ें बची हुई है यहाँ पे, माउथ का पे यहाँ पे आपको शेप की देना है, ठीक है, ताकि हमारा कैरेक्टर बात करे, ठीक है। और बोन का रहा यहाँ पे तो वायर कर लेते हैं ताकि आपका अच्छे से दिखने लगा, ठीक है जी। सो, आगे आने वाली वीडियो में हम काफ़ी ज़्यादा चीज़ें सीखने वाले हैं। सो, आज की वीडियो को बस इतना ही गाइस, मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। थैंक यू सो मच ये वीडियो देखने के लिए, और प्लीज़ आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thank you so much guys.